ये sheer khurma देखिए कितना ज़्यादा रिच और एकदम क्रीमी बना है। तो आज बनाएंगे Eid Special sheer khurma की recipe. एक बार आप इस रेसिपी से sheer khurma को ज़रूर बनाइए, सभी आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे।
तो ये मैंने एक लीटर फुल फैट मिल्क लिया है और इसे उबलने के लिए रख दिया है। अब आप शीर खुरमे के लिए जब भी सेवई लें तो अच्छे से देखकर लाल और भुनी हुई लें, सफ़ेद रंग की सेवई नहीं लेना है। अब एक लीटर दूध के हिसाब से एक मुट्ठी या आधा कप सेवई काफ़ी होती है, तो सेवई को उस हिसाब से पैकेट के अंदर ही तोड़ लेंगे ताकि बिखरे नहीं। एक लीटर दूध के हिसाब से एक मुट्ठी सेवई काफ़ी होती है। ये शीर खुरमे में ना तो आपको ज़्यादा लगेगी और ना ही कम लगेगी। अब ड्राई फ्रूट्स में मैंने थोड़े से बादाम, पिस्ता, काजू, चिरौंजी, किशमिश और सूखे खजूर लिए हैं। बादाम और पिस्ता को मैंने भिगाने के बाद छिलका निकाल कर कट किया है। चिरौंजी का भी मैंने भिगाने के बाद छिलका निकाल लिया है और सूखे खजूर को भी मैंने भिगाने के बाद बीज निकाल कर कट किया है। अब एक पैन में दो बड़ा चम्मच देसी घी गरम करेंगे और इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स डाल के हल्का हल्का एक मिनट तक भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा भून लेने से शीरखुरमे का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, लेकिन इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका कलर नहीं चेंज करना है, बस हल्की सी खुशबू आने तक इसे भूनना है। ड्राई फ्रूट्स को आप शीरखुरमे में अपनी मर्जी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और सूखे खजूर शीरखुरमे का मेन इंग्रेडिएंट होता है, इसी से शीरखुरमे को अच्छा कलर और टेस्ट आता है। तो ड्राई फ्रूट्स को भूनते हुए एक मिनट हो गया है और इसे मैंने लो फ्लेम पर भूना है। अब इसमें सेवई डाल देंगे और दो मिनट हल्की आँच पर भूनेंगे। सेवई हमने भुनी हुई ली है, लेकिन हल्का सा घी में सेवई को भून लेने से सेवई का टेस्ट बढ़ जाता है और शीर खुरमे में खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये सारे टिप्स को ध्यान में रखकर आप sheer khurma ज़रूर बनाएं, आपका sheer khurma बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। सेवई को लो फ्लेम पर भूनते हुए दो मिनट हो गया है और सेवई का हल्का सा रंग भी चेंज हो गया है। अब इसमें दो बड़ा चम्मच पिसा हुआ सूखा नारियल ऐड करेंगे। इससे शीर खुरमे का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। इसे बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, एक लीटर दूध के हिसाब से दो बड़ा चम्मच सूखा नारियल काफ़ी है। नारियल को मैंने पतला पतला कट करके मिक्सर में ही पीस लिया है, आप चाहे तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। अब नारियल डालकर इसे आधे से एक मिनट और भूनेंगे और दूध में भी अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसमें भुनी हुई सेवई और ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। अब सेवई को दूध में अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा दूध लेकर पैन में डाल देंगे और लगी हुई सेवई और घी भी पूरा ले लेंगे। अब शीर खुरमे को मीठा करने के लिए आप शक्कर भी डाल सकते हैं या फिर कंडेंस मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने आधा कप मिठाई मेट का कंडेंस मिल्क लिया है। इतने में एक लीटर दूध का sheer khurma ना तो बहुत ज़्यादा मीठा होगा और ना ही आपको कम मीठा लगेगा। अगर आप दो लीटर दूध का sheer khurma बना रहे हैं तो उस हिसाब से एक कप कंडेंस मिल्क डालें। कंडेंस मिल्क डालने से शीर खुरमे का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, एकदम क्रीमी आता है और खाने में भी sheer khurma बहुत ही टेस्टी लगता है। आप चाहे तो आधा कंडेंस मिल्क और आधी शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे धीमी आँच पर दस मिनट पकने देंगे और बीच बीच में इसे चलाते रहे। शीर खुरमे को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर ऐड करेंगे और अच्छी तरीके से मिलाकर पाँच मिनट और पकने देंगे। शीर खुरमे को पकते हुए दस मिनट हो गए हैं और इसका टेक्सचर देखिए कितना ज़बरदस्त आया है, एकदम क्रीमी बना है और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। sheer khurma जितनी ज़्यादा देर रखा रहता है इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ते जाता है, क्योंकि खजूर का टेस्ट और कलर भी इसमें उतर कर आता है। सेवई की क्वांटिटी देखिए, ये बहुत ज़्यादा भी नहीं है और ना ही बहुत कम है। शीर खुरमे में बहुत ज़्यादा सेवई भी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन अगर आपको पसंद है तो आप थोड़ी सेवई और ऐड कर सकते हैं।
तो ये गर्मा गर्म sheer khurma बनकर रेडी है। आप इसे बिल्कुल गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं, रूम टेम्परेचर पर भी सर्व कर सकते हैं और फ्रिज में ठंडा करके भी सर्व करेंगे तब भी ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसमें जो थोड़ा सा पिसा हुआ नारियल डाला था वो भी शीर खुरमा में खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। तो ईद पर इस तरीके से sheer khurma ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।